उत्राखन के मुख्यमंत्री पुश्कर्चिंग धामी ने कावड यात्रा दोहजार चौबिस में शिव भक्तो का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि आप सभी शिव भक्तो का कावड यात्रा में हार्दिक स्वागत एवं अभिननदन है। नहीं भग्वाड शिव से आपकी सुखद एवं मंगल में यात्रा की कामना करता हूँ। साथ ही उन्होंने सभी से अपील करती हुए कहा कि यात्रा के दौरान मा गंगा की स्वक्षता एवं कानुन ववस्था को बनाए रखने में प्रशासन का पूर्ण सही उप करे। नमस्कार हरर महादेव देवों के देव महादेव भगवान सिव को समर्पित आस्ता और भक्ति से परिपून पवित्र कावड यात्रा के सुभारं के सुभारं के सुभावसर पर आप सभी को अनिकानेक सुभकामना हैं। स्राणमास के पवित्र महने में 22 जुलाई 2024 कावड यात्रा के सुभारं पर मैं इस कावड यात्रा में आप सभी सिव भक्तों और सरधालों का हार्दिक स्वागत युम अभिनुबन करता हूं। और देवों के देव महादेव भगवान सिव से सभी सरधालों की सुख़ देव मंगल में कावड यात्रा की कामना करता हूं। आइए गंगा मैया को सदा स्वच्छ और निर्मल रखने का प्रण लें और साथ ही कावड यात्रा को सुरक्षित सफल वा सुगम बनाने में सयोग करें। हमारी सरकार कावड यात्रा में आने वाले सभी सिव भक्तों की सुगम वा सुरक्षित यात्रा हेतु फून गूप से प्रतिवद्ध है।